Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, आज का वीडियो बहुत एक छोटा सा क्लिप है, ठीक है, लेकिन बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रैक्टिस है जो आपको बताने जा रही हूँ, ठीक है। इसको अपने रोज़मर्रा के रूटीन में शामिल करिए, अपने इनर वर्क के साथ साथ इसको शामिल करिए, ठीक है। तो आपको ये जो क्वेश्चन आपके मन में उठते हैं ना कि मेरा इनर वर्क सही जा रहा है कि नहीं, एम आई डूइंग राइट, या मैं सफिशिएंट इनर वर्क कर रही हूँ या नहीं, ओके, या मैं ठीक से let go कर पाई हूँ या नहीं, या मैं रीयूनियन की साइड बढ़ रही हूँ या नहीं, ठीक है। सो ये सारे क्वेश्चन जो हैं वो आपके अपने आप आपको रिप्लाई मिलने स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। ये जो प्रैक्टिस है ये अपने आप में रिप्लाई है आपके इन सभी क्वेश्चंस का। सो प्लीज़ इस प्रैक्टिस को अपने इनर वर्क में शामिल करिए। आपको what you have to do is when in the morning, जब आप अपना मॉर्निंग में रेगुलर मेडिटेशन करते हैं ना, ठीक है, तो उसके जो आप मॉर्निंग में मेडिटेशन करते हैं और जब बिल्कुल आपका मतलब आपका वो मेडिटेशन समाप्त हो जाता है, ठीक है, तो एकदम से तो आप आंखें खोल नहीं देते ना, तो जब आप थोड़ा सा उसके बाद रेस्टिंग मोड में होते हैं, अपनी आइज़ को रेस्ट दे रहे होते हैं, ठीक है, आ, मतलब खोलने से जस्ट पहले की बात बता रही हूँ, ठीक है, रब करने से जस्ट पहले की बात, तो आप उस टाइम पर क्या करेंगे कि यू आप ये प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, you just have to imagine the half body of you, और ये जो अर्धनारीश्वर स्वरूप आप देख रहे हैं, ठीक है, पिक के अंदर, ऐसे ही आपका जो बॉडी, हाफ बॉडी अपने डीएम के हाफ बॉडी के साथ मर्ज होते हुए उसको आपको विजुअलाइज करना है, so that you can speed up your union, because five D में आप लोग ऐसे ही दिखने वाले हैं, ठीक है, ऐसे ही होते हैं जब आप हायर रियलम्स में होते हैं, तो आप लोग वन सोल जब आप मर्ज होते हैं तब आपका यही स्वरूप होता है। इससे आपका Divine D M D F balancing होगा, ओके। सो इस प्रैक्टिस को अपने रेगुलर इनर वर्क में ज़रूर शामिल करिए। जितनी भी देर के लिए आप विजुअलाइज कर सकते हैं, थोड़ा सा ये आपको एक तो बहुत अच्छी फीलिंग देने वाला है, ओके। ये आप में वननेस की फीलिंग लाएगा, ये आपके रीयूनियन को स्पीड अप करेगा। And if you are finding yourself unable, अगर आपको थोड़ा भी अनेबल लग रहा है, ये आपस में मर्ज होता हुआ नहीं लग रहा है, या आप थोड़ा सा भी अनेबल अपने आप को फील कर रहे हैं कि आप ये वाले फीलिंग में नहीं आ पा रहे हैं कि आपका हाफ बॉडी पार्ट जो है वो आपके डीएम के हाफ बॉडी से मर्ज हो रहा है। अगर ऐसा आप विजुअलाइज नहीं कर रहे हैं तो जितना डिस्टेंस आपको उसमें नज़र आता है, ठीक है, it means अभी आपका उतना इनर वर्क बाकी है, आप लोगों में उतना गैप बाकी है। अभी वननेस में आने के लिए आप लोगों को उतना चाहिए, ठीक है, उतना इनर वर्क और करना है, उतना मेहनत आपको अभी और लगाना है, ठीक है। Then फिर आप अपना इनर वर्क को करते जाइए पूरे ईमानदारी और डेडिकेशन के साथ, and leave the rest to universe, ठीक है। जैसे जैसे आपका इनर वर्क सही दिशा में चलता जाएगा, बिलीव मी, ये प्रैक्टिस में आपको जो है अपना मर्जिंग क्लियर विजुअलाइज होने लग जाएगा, ठीक है। So it was the most important video for you today. मुझे लगा ये प्रैक्टिस आपको बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, सो that आप लोग जो कहते हैं ना, पूछते हैं ना कि वननेस की फीलिंग में कैसे आएँ, ठीक है, वो तो है ही नहीं, इतना टाइम से मिले ही नहीं, इतना टाइम से बोले ही नहीं, ठीक है, तो you can visualize your DM, okay, and अपने साथ उनको मर्ज होता हुआ देखिए, इंजॉय that moment, enjoy करेंगे, बिलीव मी, आप उस मोमेंट को एंजॉय करेंगे, ठीक है, you can feel that, करके तो देखिए, बड़ा मज़ा आने वाला है, बड़ा अच्छा लगने वाला है, बड़ी पायस फीलिंग होती है, ठीक है, बहुत ही पायस फीलिंग होती है, और बिल्कुल आप विजुअलाइज कर पाएंगे। I am quite sure, मैं बहुत श्योर हूँ कि आप विजुअलाइज कर पाएंगे, ठीक है। सो ये वाले प्रैक्टिस को करिए एंड फिर उसके बाद प्लीज़ मुझे बताइएगा कि आपको कैसा लगा ये वाले प्रैक्टिस को करके। Thank you so much, bye.